हेलो फ्रेंट्स वेल्कम और वेल्कम बैक टो माई चैनल पुझास कुड़ लाइफ आप सब लोग बहुत अच्छे होगे और आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसा टोपिक लेकर आई हूँ जो बहुत ही इजी आसन तरीके से आपके ज़र में आइजन देवकर आप लोग समझ कही होगी कि मैं आज आप लोगों के साथ एक इसकिन केर से रिलेटिट क्लींजिंग शेयर कर रही हूँ और अगर हम अपने फेस को अच्छे से क्लीन नहीं करेंगे तो उस पर डाइट की वज़ए से ऑईल की वज़ए से बहुत सारे पिंपल्स और दाने होने लगते हैं त इसी तरह हमें अपने फेस को क्लीन भी करना है और इसको क्लीन करने के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना पूड़ेगा बहुत ही सिंप्ली असान सी रेमिडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसको आप अपने घर की चीजों से बहुत आखानी से बना सकते है कैसे बनाना है यह रेमिडी तो सबसे पहले आपको चाहिए एक क्लीन बाउल और उसमें एड़ करने हैं आपको चार चमच कच्चा दूद और जैसा कि आपको पता है कच्चा दूद बहुत ही जादा एफेक्टिव होता है हमारे फेस और इसकिन के लिए कच्चे दूद म पाए जाते हैं ब्लीचिंग प्रोपर्टीज लेक्टिक एसिड प्रोटीन और इसके बाद हमें यूज करना है रोज वाटर वन टेवल स्पून रोज वाटर हमारी इसकिन को हाइड्रेट रखता है और पी एच बैलन्स को मैंटेन करता है और इसके बाद आपको चाहिए व केपसूल ले लेना है और उसको एक कैजिकी हेल्प से कट कर लेना है और आपको याद रखना है आपको वितमीन में के बहुती थोड़ी Sumon & सब चीजों को अच्छे से मिला लेना है एकातीफ लिए वी कट Theo पूरे फेस तरीके से अप्लाई करना है अच्छे से इसको अप्लाई कर ली जगा और हाफ रेंड इस रेमडी को आप डेली यूज़ करिए अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसको नाइट में तो जरूर ही अप्लाई करिए क्योंकि पूरे दिन की डश्ट और डर्ट और जो भी चीज़े हम अपने फेस पर अप्लाई करते हैं उन सबको क्लीन करने में यह बहुत जादा है उससे क्या होता है इसको लगाने से हम अपने पोर्स से हमारे अंदर ऑईल इसकिन में और डर्ट एकटा हो जाते हैं उनको यह अच्छे से क्लीन कर देता है और इसको आप डेली अप्लाई करिए यह बहुत ही आसान रेम्डी है अगर आपके पास नाइट में तो नाइट में करिए अगर आपके पास सुबह कर लिए पर इसको आप अच्छे से पूरे पर अप्लाई कर लिए और अप्लाई करने के वने के बाद आराम से इसको 10-15 मिन के लिए छोड़ दीजिए जैब यह थोड़ा से ड्राय हो जाए उसके बाद आप अपने फेस को ठंडे पानी से वाश कर लिजे और वाश करने के इसके रिजल्ट बहुत ही अच्छे आएंगे और आपको यह रेमिडी भी बहुत अच्छी लगेगी तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है अगर आपके पास विटमीनी के कैप्सुल नहीं है तो आप उसको सिर्फ गुलाब चल के साथ मिक्स करके भी एप्लाई कर स है तो इसलिए मैं आप से बोल रही हूं कि आप इस रेमिडी को जरूर से एप्लाई करें डेली एप्लाई करें इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करके जाना और मैं मिलूँगी आप स आप में नेक्स वीडियो में तफता के लिए बाइ